Hello dear friends, welcome to my channel Chhaya Panchal's kitchen.
आज मैं Patti Bhajiya बना रही हूँ। ये मिर्ची के बनते हैं। मिर्ची को हम पट्टी के जैसे कट करके इसको बनाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने मिर्ची को ऐसे कट कर लिया है। ये तीखी मिर्ची नहीं है। इसके अंदर हम आधा लेमन ऐड करेंगे। लेमन जूस ऐड करना है। ये बहुत ही झटपट बन जाता है। तो अब मैंने इसमें लेमन ऐड कर लिया है। इसके साथ ही मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी थोड़ा सा। और अब हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। पिंच जितना ही, दो पिंच जितना मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है। इसको मिक्स करेंगे। देखिए हमने इसमें पानी नहीं डाला है, फिर भी नींबू के कारण थोड़ा पानी रह हो जाता है। इससे ये मैरिनेट हो जाएंगे अच्छे से। तो अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक टेस्ट के हिसाब से ऐड करना है। और इसे एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट के लिए हम इसे साइड में रखेंगे। अब हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हमें ऐड करना है, एक साथ नहीं ऐड करना है। अभी मैं तीन चम्मच ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स करेंगे, फिर ज़रूरत लगेगी तो थोड़ा सा बेसन मैं ऐड करूँगी और अच्छे से इसे मिक्स करना है, गुठलियाँ ना रहे ऐसे। थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी। इसमें एक साथ पानी ऐड नहीं करना है, हमें इसका बैटर थोड़ा थिक रखना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा बेसन डालना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा ज़्यादा पतला लग रहा है। अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है, लम्स नहीं रहने चाहिए। थोड़ा सा मैं पानी और ऐड करूँगी और साथ ही में एक चम्मच जितना बेसन भी ऐड कर लेंगे हम। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके बेसन और पानी ऐड करना है, जिससे कि हमें इसका सिर्फ मिर्ची को कवर करना है, इतना ही बैटर हमें बनाना है।
देखिए, अभी हमारा बैटर होके रेडी है। अब हम तेल गरम करेंगे और ये पट्टी मिर्ची को फ्राई करेंगे। धीरे से इसको हम स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको हम फ्राई करेंगे। देखिए, ये बहुत ही क्रिस्पी करारी पट्टी के भजिए रेडी हैं। ये मिर्ची के भजिए को आप केचप के साथ या शेजवान सॉस के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, यम्मी बनते हैं और क्रिस्पी करारे बनते हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए।